मेरे देशवासियो जहिन मुझे आज बड़ी खुशी हुई कि मेरे एक सिमा सुरक्षाबल के जवान ने अपने खाने के मामले में देश को एक संदेश दिया है मैं भी एक सिमा सुरक्षाबल से इंस्पेक्टर पद से रिटायर्मेंट आयवा हूँ और मेरा भी कार्ण यही था कि मैंने जवानों के खाने में किये जाने वाले घपले के मामले में उच अधिकारी की बात नहीं मानी थी और मुझे मजबूर किया गया था कि मैं आज से दस साल पहले वॉलेंटरी रिटायर्मेंट आया था मेरे देश वास्यो आज एक बार फिर आप तक यह संदेश पहुचाने के लिए मैंने यह दस साल से जो अपनी वर्दी संभाल के रखी वी थी इसको पहन कर आपके सामने आया हूँ सिरफ खाने खाने का मामला नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूँ जवानों को समय पर छुट्टी नहीं देकर जो उनकी चमचागरी अधिकारियों की करता है उसको समय पर छुट्टी दे दी जाती है लेकिन जो जवान उनके आगे पीछे नहीं जाता उसको छुटी के लिए भी बहुत फ्रेशन किया जाता है मैं एक बात और बता देना चाहता हूँ आप लोगों ने देखा होगा अकी जवान लेटिन के सामने जो ट्रेन के अंदर लेटिन बनी होती है उसके सामने अपना बीस्तरा लगा के लेट कर अपना बहुत लंबा लंबा सफर तै करता है जब वो छुटी आता है इसका एक बहुत बड़ा कारण है एक की अधिकारियों की काग्चों पर तो लिव प्लान बनाया जाता है लेकिन उसको वास्तविक रूप नहीं दिया जाता और भी बहुत सारे गपले किये जाते है आपने बागा बोडर देखा होगा बागा बोडर पर जो जवानों ने वर्दी पहन रखी है वो उन्होंने आपने पैसे से खरीद कर पहन रखी है जो वर्दी इनको इस्यू होती है उसका कपड़ा इतना घटिया होता है लाकि एक बार धोने के बाद दुबारा उस वर्दी को कोई भी सर्मोनियल ड्रेस के रूप में पहन नहीं सकता आपको एक बात और कहने चाहूँगा सिर्फ ये खाने का घपला कहा तक है इसके बारे में भी बता दूँ जो भी आप बोर्डर पर पोस्ट देखते हैं या जो कैम्प आप सी दिबासा में मैं बलूँगा कैम्प आप लोग देखते हो उस कैम्प का बहुत बड़िया मेंटेनेंस किया जाता है और उस मेंटेनेंस को करने वाले जवान होते हैं और उस मेंटेनेंस के लिए जो समान लाया जाता है वो भी जवानों के रासन से ही लाया जाता है और भी मैं बताना चाहता हूँ जितने भी अधिकारी कंपनियों में या पोस्टों पर विजिट करते हैं एक जवान की लगभग जो 50 रुपे डाइट है एक समय की, वो 50 रुपे की डाइट अफसर दे या ना दे, फिर भी वो अगर एक दिन रात को रुपता है, उसके लिए धारू का, सिगरेट का, मुर्गे का, हर परकार का, खाने का, विभिन परकार के वेंजन बनाए जाते हैं, और वो दे कर जाएगा तो सिरफ ज्यादा से ज्यादा 50 रुपे, इसी परकार से आपने देखा होगा, अकी वेलफेर के लिए जवानों के लिए बहुत पैसा आता है, उनकी फैमिलीज के वेलफेर सेंटर खुले जाते हैं, लेकिन उसके अंदर भी पैसा जो आता है, उसको भी उच्छ दिकारी ऐसे ही चाड़ जाते हैं, मैं आपको अभी माम लाया था जैंटके का, मैं जैंटके के मामले में बताऊंगा, अकी जो बोर्डर पे कारगिल्ज में मैं भेरे खुद रहा हूँ, जो बोर्डर पे उपर पोस्टों पे रहते हैं, उनके पास तो आदा र पाड़ी होती है, इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूंगा, जितने भी स्क्योर्टी या स्क्योर्टी एड्स कहते हैं, उसको यानि जो उनके साथ सुरक्षा के लिए लगाए जाते हैं, उनका काम एक बच्चे को समालेगा, एक उसके वर्दी प्रैस करागे लाएगा जूते पॉलिस करेगा और साथ की साथ वो उसके खाना पकाने का भी जवान काम करता है, अगर किसी जवान ने मना किया, तो उस जवान को बहुत प्रेशान किया जाता है, मानसिक रूप से परताडित किया जाता है, और इसी परकार बहुत सारे गपले, चाहे वो वर्दी ख खरीदने में हो बहुत सारे गपले किये जाते हैं इसलिए मैं एक बार फिर उस तेज बहादुर यादव को सलाम करता हूं जिसने अपने जवानों की भावनाओं को देश के प्रदानमंतरी तक पहुंचाने की कोशिश की है एक बात और मैं आपको कहना चाहूंगा आप देख कारियों से प्रेशान होते हैं और मैं तो एक कहूंगा बिल्कुल सरयाम ऑफसर जो सीनियर होते हैं वो ताना साही का जो है एक छोटा रूप कह सकते हैं आपने देखा होगा बहुत सारे डीजी आये जिन्होंने जवानों के बारे में कभी नहीं सोचा लेकिन मैं इतना जु जवानों के बारे में सोचने के लिए डीजी आया है तो मिस्टर परकासिंग आये हैं इन्होंने जवानों के वेलफेर के लिए बहुत काम किया लेकिन आपको देशवासियों जानकर हैरत होगी इतने अच्छे अधिकारी को जो इनको सर्वीस की एक्स्टेंशन मिलती है सिर उस प्रेड में भाग ले रहा था परकासिंग ने अपने भासन में जवानों की पीड़ा को समझा और वो बड़े दुखी और भावक हुए थे कि मुझे जवानों का भला करने के लिए समय नहीं दिया गया दोस्तों आपने जो इस जवान की आवाज को सोशल मीडिया के थुरू उठाया है बहुत सारे मामले हैं अगर इसका गहन पूरे सिमा सुरक्षा बलके आपके जवानों के बारे मैं मैं बता हुआ कोई भी अधिकारी कोई भी मीडिया वाला जाकर देख लीजिए एक जवान लगातार बोडर पर तीन घंटे से ज्यादा सो नहीं सकता उसका रूटीन का सिस्टम इतना बीजी है कि अगर आप इमांदारी से डूटी करोगे तो ऐठारा घंटे कम से कम उसको डूटी देनी पड़ती है और अठारा घंटे के बाद उसको अपने कपड़े दोना नाना ब्योपी की मेंटेनेंस करना ये सारे काम इससे अलग है तो आप सोचिए इन प्रिस्तितियों में जब हमारे पैरा मिल्टरी फोर्स के जवान काम कर रहे हैं लेकिन जब भी वह किसी परकार के आवाज उठाते हैं तो अधिकारी उसको दबा देते हैं हाँ इतना जुरूर मैं कहूंगा कि सभी अधिकारी एक जैसे नहीं है बहुत सारे अधिकारी बहुत अच्छे भी हैं जैसे मैंने देखा है SPG में जो गए वे अधिकारी वापिस सिमा सुरुक्षाबल में जाते हैं तो वो बहुत अच्छा कारिया और जवानों की भलाई के लिए काम करते हैं उसका कारण है क्योंकि वो SPG के अंदर एक इंस्पेक्टर से लेके सिपाई तक दोलों एक किसम की डूटी तक भी करते हैं इसलिए उन में इतनी हीन भावना जवान के परती नहीं होती लेकिन जो सिमा सुरुक्षाबल के अधिकारी है वो वाक्य में जवानों को बहुत प्रेशान करते हैं मेरा आपसे अन्रोध है इस वीडियो को देखकर एक बार फिर समश समश्याओं को जो हमारे सिमा सुरुक्षाबल के जवानों को या सीर पियर आई टी बीबी इस या या सब के जवानों को आती है उसको जरूर एक बार पूरे देश के अंदर फैलाए धन्यवाद